Hello everyone, welcome to R B S Biz. दोस्तों, फिल्में हमेशा दो टाइप की बनती हैं, एक तो मास और दूसरा क्लास। मास में आप दिमाग नहीं लगाते, सिर्फ दिल से सोचते हो, लेकिन क्लास में आप सिर्फ दूसरों की बातें सुनकर अपना ओपिनियन बनाते हो। अगर उसको पसंद है तो मुझे भी होनी चाहिए, वरना मैं कूल कैसे दिखूंगा। दूसरी वाली कैटेगरी में रिलीज़ हुई है फिल्म gehraiyaan. कहने के लिए तो फिल्म का थीम है लव, रोमांस और relationship, in short complicated human emotions. जब से फिल्म का ट्रेलर रिलीज़ हुआ, चारों तरफ सिर्फ एक ही बात हो रही है, दीपिका के बोल्ड सीन्स कितने बोल्ड हैं, दीपिका सिद्धांत के एडल्ट सीन्स कितने हॉट हैं, या फिर दीपिका के कपड़े कितने छोटे या बड़े हैं, वगैरह वगैरह। फिल्म क्या है, कैसी है, इसमें किसी को कोई इंटरेस्ट नहीं है। कहानी तीन दोस्तों की है जो बचपन से एक साथ बड़े हुए और काफ़ी लंबे अरसे के बाद दोबारा एक दूसरे की ज़िंदगी में शामिल हो रहे हैं। लेकिन इस बार इन तीन के अलावा चौथा बंदा भी है जो कि कहने को तो टिया मैडम का बॉयफ्रेंड है, लेकिन इस पे दिल आ जाता है अलीशा का, और लड़के को भी अलीशा पसंद आ गई तो शुरुआत हो जाती है अफेयर की। लव पे लस्ट भारी पड़ जाता है और बचपन की पुरानी दोस्ती में चीटिंग नाम के लफ्ज़ की एंट्री हो जाती है। अब ट्विस्ट ये है कि ये जो लव ट्रायंगल है टिया, जैन और अलीशा का, इसमें ये तीनों बाहर से जैसे दिखते हैं अंदर से बिल्कुल भी वैसे नहीं हैं। सबका अपना खतरनाक पास्ट है, हर किसी का अपना डार्क सीक्रेट है जो धीरे धीरे बाहर निकलेगा और फिल्म की कहानी इमोशन से थ्रिलर बन जाएगी। दोस्तों, पहली बात तो ये है कि gehraiyaan में कहानी एकदम डबल ज़ीरो है। पूरी फिल्म रिलाई करती है सिर्फ और सिर्फ बातों पर और डायलॉग्स पर, जिनमें से आधे तो आपको समझ नहीं आएंगे। फिल्म चलती है इतने धीरे धीरे कि चालीस पचास मिनट के बाद इसे पूरा देखने की हिम्मत करना आपका अपने आप में एक चैलेंज होगा। इसी Director की फिल्म कपूर एंड सन्स को देखने में काफ़ी मज़ा आया था और कहानी काफ़ी अपनी अपनी सी लग रही थी, एकदम रियल और रिलेटेबल। लेकिन यहाँ gehraiyaan में मामला बिल्कुल उल्टा है। तो सीधी बात यह है कि gehraiyaan ना तो कूल है और ना ही मैच्योर। सिर्फ पानी दिखा देने से कहानी गहरी नहीं हो जाएगी। मेरी नज़र में इस फिल्म का म्यूज़िक बहुत अच्छा है और दीपिका और सिद्धांत की केमिस्ट्री फायर है, जो कि आंखों को बहुत अच्छी लगती है। इसके अलावा ओवरऑल इस फिल्म में कुछ भी देखने लायक नहीं है। आप लोगों ने भी अगर फिल्म देख ली है तो कमेंट्स करके अपने रिव्यूज़ से ज़रूर आगाह कीजिएगा और मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।